Good morning students, how are you? All are fine students? अभी हम ऐसे वन के तरफ चलते हैं। अभी हमारा सेवन्थ चैप्टर है विश्वासः नैव कर्तव्य, यानी हमें किसी पे जल्दी भरोसा नहीं करना चाहिए। विश्वास का अर्थ भरोसा, तो हमें किसी पे इजीली ऐसे भरोसा नहीं कर लेना चाहिए, हमें बड़ों की बात माननी चाहिए। तो ये चैप्टर आपके लिए बहुत ही अच्छा है, आप इसको ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही मज़ा आएगा। एक स्टोरी है, ठीक है, एनिमल्स के ऊपर से बनाई गई है और बहुत ही अच्छा भी लगेगा आपको, एक मोरल मिलेगा कि हमें ऐसे ही किसी पे भरोसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो हम चैप्टर की शुरुआत करते हैं। यहाँ पे हम एक एक पिक्चर देख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे एक बकरी बताई गई है, गॉट, ठीक है। और आपको पता है कि एनिमल्स में सबसे चालाक कौन होता है? लोमड़ी, ठीक है, फॉक्स, ठीक है। तो यहाँ पर एक बकरी और उसका बच्चा, ठीक है, दोनों की बात की गई है। और बच्चे को माँ समझाती है, बट बच्चा मानता नहीं है, तो किस तरीके से वो मुसीबत में पड़ जाता है और माँ कैसे उसको बचाती है, ठीक है। तो हम शुरुआत करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है, एकम वनम अस्ति वने एका अजा अस्ति। एक जंगल था, जंगल में एक बकरी थी। सा स्वस्य पुत्रम वदति, वो अपने बेटे से कहती है, पुत्र अहम बहिर्गच्छामि अहम शीघ्रम आगच्छामि। बेटा मैं बाहर जा रही हूँ और मैं जल्दी वापस आ जाऊंगी। गच्छामि का अर्थ क्या होता है? जाना, और आगच्छामि का अर्थ होता है आना। ध्यान से सुनना। पुत्र बेटा, अहम बहिर्गच्छामि मैं बाहर जा रही हूँ, अहम शीघ्रम आगच्छामि मैं जल्द ही वापस आ जाऊंगी। अत्र एव तिष्ठतु, तुम यहीं पे रहना। अभी हम इंग्लिश में देखेंगे। There is a forest, there is a goat in a forest. She tells her child, dear I go go to out, I will come soon, you stay here. तुम इधर ही रहना, ठीक है। यानी मम्मी ने क्या ऑर्डर दिया कि मैं बाहर जा रही हूँ और मैं तुरंत वापस आ रही हूँ, तब तक तुम्हें यहीं पे रहना है, ठीक है। अभी हम दूसरा पिक्चर देखेंगे, यहाँ पे क्या हो रहा है, चलो हम देखते हैं। अजा वनम गच्छति, यानी वो बकरी जंगल के अंदर जा रही है। शिशु अपि अनुसरणम करोति, यानी आ, वो बच्चा जो था वो अपनी माँ को फॉलो करता है, अनुकरण करता है, यानी उसको फॉलो करता है, उसके पीछे पीछे जाने लगा। शिशु मार्ग विस्मरति, यानी बच्चा रास्ता भटक गया। अतः सह रोदिति, इसीलिए वो रोने लगा।
शृगालः शिशु पश्यति, यानी फॉक्स ने वो बच्चे को देखा। स सुकोमल मांस खादितुम इच्छति, वो क्या चाहता था कि मुझे इसका मांस, सुकोमल यानी बच्चे जो होते हैं छोटे छोटे बच्चे, उनकी बॉडी एकदम सॉफ्ट होती है, यानी जानवर को तो मज़ा आ जाती है एकदम सॉफ्ट मांस खाने को मिलता है तो तो वो एकदम खुश हो गया कि मुझे अभी आज एक बच्चे का मांस खाने मिलेगा। स सुकोमल मांस खादितुम इच्छति, वो उसको बहुत इच्छा हुई कि ये बच्चा मेरे हाथ में आ जाए बस, ठीक है। फिर क्या होता है हम देखते हैं, अभी वो क्या बोल रहा है। देखो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि बकरी और उसका बच्चा जा रहा है और वो रास्ता भटक जाता है। तो शृगालः वदति, यानी कि अभी फॉक्स बोल रहा है, भवान कह, तुम कौन हो, किमर्थम रोदिति, क्यों रो रहे हो। समस्या ज्ञात्वा अति करुणतया स वदति, यानी उसकी प्रॉब्लम सुन के वो एकदम इमोशनली बोलता है, अति करुणतया यानी एकदम इमोशनल होकर बोलता है। चिंता मास्तु यानी चिंता मत करो, अहम मातु समीपम नेष्यामि, मैं तुम्हें तुम्हारी मम्मी के पास ले जाऊंगा। मया सह चलतु, मेरे साथ चलो। सा मम परिचिता अस्ति, वो मुझे पहचानती है, ठीक है। देखो अभी वो अपनी मीठी मीठी बातों में उसको फंसा रहा है। फिर बकरी का बच्चा क्या बोल रहा है, अजा शिशु वदति ही अहम भवन्तः न जानामि। बकरी का बच्चा कहता है कि मैं तुम्हें नहीं जानता, ठीक है। अहम भवन्तः न जानामि, मैं तुम्हें नहीं जानता। मम माता वदति यत् अपरिचितेन सह कुत्रापि न गमनीयम इति। मेरी माता ने कहा है किसी भी अनजान व्यक्ति के साथ कहीं पर भी जाना नहीं है। अपरिचित, परिचित का अर्थ होता है जिसको हम जानते हैं और अपरिचित का अर्थ होता है जिसको हम नहीं जानते। तो मेरी मम-, मेरी मम्मी ने कहा है कि अनजान व्यक्ति के साथ तुम्हें कहीं पे नहीं जाना है। वंचक शृगालः वदति, चालाक लोमड़ी बोलती है, यानी वो जो फॉक्स था वो बहुत चालाक था। वो क्या बोलता है, मम विषये मा चिंतयतु, मेरे बारे में चिंता मत करो। पश्यतु तत्र एकः पीपल वृक्ष अस्ति, देखो वहाँ पे एक पीपल का पेड़ है। तत्र भवतः माता अन्विष्यति, वह तुम्हारी माता आने वाली है, ठीक है। अजा शिशु, अभी हम यहाँ पे नेक्स्ट पैराग्राफ देखेंगे। अजा शिशु शृगालेन सह गच्छति, यानी बकरी का बच्चा फॉक्स के साथ जाने लगा।
तस्मिन क्षणे, उसी टाइम पे अजा आगच्छति, उसी टाइम पे बकरी आ जाती है, ठीक है। स्वपुत्रेण सह वंचक शृगाल दृष्ट्वा वदति, अपने पुत्र के साथ चालाक लोमड़ी को देखकर वो बोलती है, पुत्र भवान एतेन सह कुत्र गच्छति, बेटा इसके साथ कहाँ जा रहे हो? अस्य विश्वास न करणीय, इसका भरोसा मत करो। यानी उसी टाइम पे बकरी आ जाती है, अगर नहीं आती तो वो तो बच्चे को मार ही डालता ना। तो उसी टाइम पे बकरी, यानी बकरी का जो बच्चा था उसकी माँ आ जाती है और वो देख लेती है और वो पूछती कि तुम इसके साथ कहाँ जा रहे हो, इस पे कभी भरोसा मत करो। शिशु मातु समीप धावती, यानी बच्चा माता के साथ, माता के पास दौड़ के चला जाता है। शिशु मुखात घटना श्रुत्वा अजाक्रुध्यति, यानी अपने बच्चे के मुंह से पूरी घटना सुन के, यानी फॉक्स ने क्या क्या बोला उसके बारे में कि मैं तुम्हारी माँ को जानता हूँ, पीपल के पास तुम्हारी माँ खड़ी है, मैं तुम्हें वहाँ पर ले जाता हूँ, ये सारी घटना सुनकर अजाक्रुध्यति यानी बकरी को गुस्सा आ जाता है। अजा शृगाल प्रहरति, यानी बकरी शृगाल पे प्रहार करती है, अटैक करती है। शृगालः पलायते, यानी फॉक्स वहाँ से भाग जाता है। अजा शिशु वदति, यानी बकरी बच्चे से कहती है, पुत्र अपरिचितस्य उपरि कदापि विश्वास नैव करणीय, यानी अनजान व्यक्ति के ऊपर कभी भरोसा नहीं करनी चाहिए। न मैत्री करनी है, न कुत्रापि गमनीय, न उनके साथ दोस्ती करनी है, न उनके साथ फ्रेंडशिप करनी है, न उनके साथ कहीं पर जाना है। तो स्टूडेंट्स, आपको ये चैप्टर कैसा लगा? बहुत ही अच्छा लगा ना? यानी कि यहाँ पर एनिमल्स के माध्यम से हमें ये मोरल दिया जाता है कि हमें किसी भी अनजान व्यक्ति के साथ कहीं पे भी चले जाना नहीं है, उन पे भरोसा एकदम से नहीं करना है, क्योंकि हम उन्हें नहीं जानते। वो हमसे अच्छी अच्छी मीठी मीठी बातें तो ज़रूर करते हैं, पर कहीं ना कहीं उनका स्वार्थ छुपा होता है। तो हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन व्यक्ति हमें किस तरीके से बात करता है। अगर हम उन्हें नहीं जानते तो हमें उन पर भरोसा बिल्कुल भी नहीं करना है, चाहे वो कितनी भी अच्छी बातें कर ले, हमें उनकी बातों में नहीं आना है, ठीक है। तो ये चैप्टर में एनिमल्स के माध्यम से हमें ये मोरल दिया गया है, क्योंकि एनिमल्स के माध्यम से अगर मोरल मिलता है तो वो स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग लगती है। यही स्टोरी अगर इंसानों के ऊपर होती तो हमें नहीं इंटरेस्ट आता, पर यहाँ पर एनिमल्स को इंक्लूड किया गया है ताकि हमें स्टोरी और मज़ेदार लगे। स्टूडेंट्स, मैं इस चैप्टर का ट्रांसलेशन, इंग्लिश ट्रांसलेशन आपको पीडीएफ के द्वारा भेज रही हूँ। आपको अच्छी राइटिंग से ये ट्रांसलेशन लिखना है। आपको क्या करना है, एक पैराग्राफ लिखना है Sanskrit का वन बाय वन, फिर उसका ट्रांसलेशन लिखना है, ताकि एग्जाम में आपको प्रॉब्लम ना हो, आपको उसी पैराग्राफ का ट्रांसलेशन नीचे आपको मिल जाए। आपको अपनी नोटबुक में अच्छे से वो ट्रांसलेशन लिख लेना है। क्लियर स्टूडेंट्स? और मैं क्वेश्चन आंसर भी उसके साथ ही भेज दूंगी, आपको क्वेश्चन के आंसर भी लिख लेने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा चैप्टर फिनिश होता है। Thank you.